गुड मॉर्णिंग एवरिवन आज 15 जून है तो दैनिक जारन के राष्टी संसकन न्यूज पेपर में पीटी मेंस और इंटिविए और इन कौन-कौन से न्यूज को कभद किया गया है जो यूपेसी और स्टेट पीशियर स्परेंट के लिए वो महत्पूर्ण है साथ ही आगे बढ़ने से पहले आप YouTube चैनल को जुरूर सस्क्राइब किजिए, सेर किजिए, सपोर्ट किजिए, बेल आइकन को भी दबाए ताकि सभी नोटिफिकेशन आप पर पहुंचे और कॉमेंट सक्षन में महत्पूर्ण सुझाओ के साथ साथ पीटी फेट के जो प्रस्ण पूछे जाते उसका उत्तर देने का पर्यास कीजिए आगे बढ़ते हैं आप लगतार चक्रवात के बारे में सुन रहा हूंगे रोकी मानसुन की प्रगती तो या UPSC के GS Paper 1 जोगरफी के पार्ट में आपको मानसुन प्रभाव से पूछेगा ध्यान रखिएगा या जिस प क्या है कि अरफ सागर में चक्रवात जो है यह आया हुआ है पहले मानसुन की तय सीमा केरल में परवेश से रोका है अब आगे बढ़ने से भी रोक रहा है पहले तो क्या किया यह आपको क्या कर रहा मानसुन की जो हवाएं थी जिसे केरल के टट पर आकर आपको भारत की वि कि खाड़े होते हों मानसुन पर क्रिया क्या और आगे बढ़ने कि नमी का पार्ट यह नहीं तो जिससे यह कहीं न कहीं परभावित हो रहा है, मांसों हमारा लेट हो रहा है, ध्यान रखिएगा, एक जुन को केरल में आता था, उसमें भी आप लोग को आठ तारिक को या परवेस किया है, वो सब घटनाओं को ध्यान में रखिएगा, पीटी फेर के तोर पर चीजों को क परवेस कर रहा था, चकरवात के मजबूत होते ही मांसुन उत्तर पुर्व और दच्छिन पश्मी टटों से आगे नहीं बढ़ पाया, अब इसको समझेगा, परियास किजिएगा, मैप से, कि आप इंडिया का मैप लिलेजी, यह पूरव है, यह पच्छिम है, यह उत्तर उत्तर पुर्व कुन सा हो गया, उत्तर पुर्व और यह पच्छिम हो गया, उत्तर पुर्व और यह पच्छिम हो गया, यह जो बढ़ने की परकिरिया है, उत्तर पुर्व जाने की परकिरिया है, उसको रोका, फिर दच्छिन पच्छिम, दच्छिन पच्छिम देख रहे अगर हम यह मांसून इस बॉंडी लैंड से जो आपको आगे जाती थी आप लोगो मैप में दिया गया था याद होगा एक मैप में जो आप लोगो आकिर्थी दी गई है याद होगा कुछ दिन पहले पीडियेफ नि दिया गया है उस आकिती में समझने का पर्यास कीजिएगा किस राज इसे कितने तारिक के मानसुन पहुचने की संभावना रहती है जो अमोमन उस तारिक तक वहां पहुच जाती पर इसमें लेट हो रहा है तो उस मैप के थुरू आप समझने का पर्यास कीजिएगा आगे बिहार में पूर्निया कटिहार तक पहुचने को बावजूद भी आगे नहीं बढ़ पाया कुछ दिन पहले तक कटिहार पूर्निया तक मानसुन के कुछ हवाएं तक पहुच चुकी थी पर वह बी इसके प्रभाव में जो मातरा में आने चाहिए उस मातरा में इसे आप आगे चीजों को लिख सकते हैं ठीक है अब देखिए एक मामला है भश्टाचार के मामले में तो यूपेसी जीएस पेपर टू में यह को टॉपिक आएगा सरकारी नितियों में अब भश्टाचार जाच अजनसी में तो इसमें मैं पहले भी नीज एनलेसिस करा चुका हूँ सभी चीजों पर परसासनी गितने भी धाचा गत है जिसमें भश्टाचार की जाज करने की सकती हैं प्राप्ति उस सभी पर हमलों चर्चा कर चुके हैं तो आप उसे जाके जरूर देखिएगा वह सारे स्टेटिक्स पार्ट को लगवा पूछे जाते वह लगवा कंप्लीट है उसको बस अपडेट करते चलना है कि उस मामले में नए अपडेट क्या हुआ तो नए अपडेट यह हुआ है कि एडी ने क्या क्या तेमिलाडू के उर् इसकी सीमा क्या है या किन-किन मामलों तक जाच कर अधिकार दिया जाता है इसकी सेजन्सी को इस पर मैं पहले भी चर्चा किया हूँ तो ऐसा नहीं कि यह पहली दफा आपने से पूछी जा रही है तो आप एडियो पर पढ़े होंगे तो जरूर प्रिवियस वीडियो ठीक है उसके बाद देखिए अब बात हुई जैसे ही पकड़ा गया मंतरी यह जो पकड़े गया है वैसे ही देखिए कुछ लोग द्वारें के समर्थर में आने आया गया और यह मामला देखिए क्या है कि सिस्टम इंडिया का क्या हुगया मैंने कुछ दिन पहले ही बताया करें नेगेटिव काम करती है तो ऐसा वातारण है ही ने कुछ सुधार पर क्रिया की मांग करें सीधे आरोप परत्यारोप को मानलेजर एजनसी एडी किसी के निर्देश में काम कर रही है सुप्रीम कोट ने यह से निर्देश दिया कि जाच करिए अब है कि विपक्ष के ल निक्षे के पेपर में आप लोगों में दिखाऊंगा पहले उससे देखिए इन चीजों को समझने का परियास की सुप्रीम कोट ने पैसे लेकर नोक्री देने की घोटाले के पुलिस और एडी की जाच करानी के अनुमती दी अब सुप्रीम कोट ने आदेश दिया है तो अ दिक्कत है घड़े में पानी नहीं है तो भी दिक्कत होगी अब सुप्रीम कोट के आदेश के बाद एडी जाच करी पुलिस जाच करी तो घोटाले में सेंथिल बाला जीक का नाम भी आया यह घोटाला उस समय का जब अन्ना दुर्मिक सरकार 11-15 के परिवहन मंत्री थे उस पर क्रिया चलेगी तो उनको पकड़ा गया है तो देखिए क्या होता है नीचे हम आते हैं कुछ ब्यान बादिया सुने उसके बाद हम आगे बात करें हैं हमारे एको सिस्टम क्या है इसको समयने का परियास कीजिएगा कि दर चलागे देखिए पुर्जा मंत्री सेंथिल ग कॉंग्रेस अध्यक्त जो है उनके द्वारा यह बोला गया प्रक्षी नेताओं को लोगतां तो शंगिये व्यवस्ता परहार किया जा रहा है साथ ही साथ यहां पर और भी बाते की गई है ब्यान जारीकर सेंथिन इडी द्वारा की गई गिरवतारी की निंदा की है और इस अर्थ यह निकाला जाए कि वर्तमान सरकार सुप्रीम कोट को निदेश दे रही है यही कहना काना चाहते है या तो तै कर लिजी आप कि सिस्टम नहीं है या तो सिस्टम है तो सिस्टम नहीं है तो सुप्रीम कोट माननी सुप्रीम कोट का विया देस आप नहीं मानते है उनके संदर्व को नहीं समझते हैं, अब वो समय समाप्त हो गया है, जहां पर इस प्रकार की चटुकारिता की जाती रही है, अब देखिए समय यह है न, और रही बात बंगाल का मामला रहे, बिहार का मामला रहे, यूपी का मामला रहे, आपको इस संदर्व के मामला आप दे कि जहां भी भस्टाचार लग रहा है कि इस संदर में कि money lending का है या न्यूक्तियों में भर्तियों में न्यूक्ति जो की जारे उसमें भस्टाचार के मानक तै किये जा रहे हैं उनके लिए ED या तो संबद जो भी agency कारे कर रही है तो एक तरफा विरोध होना नहीं एक तरफा विरोध होना चाहिए सभी पार्टियों के दुआरा अब क्या वही स्थिती है जो स्थिती 1960-1970 के दसक में हुआ करता था जिसकी भैस उसकी ही लाठी अगरीब जनता उसके परपार्टी सुनिएगा उसकी पीट हुआ करती थी जिसकी भैस होती थी उसी की लाठी होती सी और जनता के पीट पर उसको पीटा जाता था वो कॉंसेप्ट अब रहा नहीं न जनता भी जागरूप हो चुकी है जानती है कि सही क्या गलत है उसको हर परक्स्ती है जनता को बस यह चाहिए कि जो सेवाओं की आपूर्थी करने वाले एजेंसिय है उसमें भष्टाचार के अस्तर बहुत कम हो नगन्य हो सरकार इसके लिए परतिबद है एजेंसिया परतिबद है तो यगर सभी चोर-चोर मोसरे भाई को दर्ध होता ते दिक्कत सिस्टम में नहीं है अब चुनाओं में देखिए अभी जीते हैं तो आपनों देखे होंगे कुछ चुनाओं योग पर कोई प्रस्न इस पार्टी के दौरा नहीं उठाए गया या किसी अन्र पार्टी के दौरा नहीं उठाए गया जैसे इनकी हार होगी किसी अन्राज्यों में देखिया सिधे किन सरकार पर वर्तमान अब ऐसा नहीं सोचिएगा मैं पॉलिटिक्स में बात कर रहा हूँ यह दिलो की नियत बन चुकी है तो समझने का परियास कीजिएगा अब यहाँ पर कि सरकार की एजेंसिया नितटास्ट होकर काम कर रही है तो यहाँ पर देखिएगा जैसे ही यहाँ पर अन्राज्यों में पार्टी हारेगी या इनकी उपक्स की पार्टी हारेगी तो चुनाय पहले आपको क्या बता है इस परकार के आरोप परते आरोप क्या करते हैं इन पाठीयों का तो हित पुरा हो जाता है पर जनता के मन में लोकतंत्र की निव तक हिला देती है उनको उन पर हैं जनता को किसी भी संस्थागत एजन्सी पर विश्वास धिरे-धिरे समाप्थ होने लगता है और यह देश के लिए नासूर का काम करता है मैंने कुछ दिन पहले ही आप लोगों को बोला था देखिएगा यह लाइन आपको किसी ने किसी जियान में आएगा किसी तिपन्नी में आने वाला है अब वो सुप्रिंग कोड के मामले में मानिये ने अधिसों के परणान मंत्री के द्वारा जाए या संबद जो अजन्सियां उनके द्वारा यह बात की जाएगी क्योंकि चलन बहुत खतनाक सिसी से बदला और आप से इंट्यू में ऐसे ही प्रसुन पूछा जाएगा अगर आप अधिकारी हों और आपको पर ऐसा आरोप परत्यारोप लगाया जाए तो आप किस प्रकास से इसका मुकावला करेंगे आपके पास कौन-कौन से करवाही के तंत्र होंगे जिसके अधार पर आप आरोप परत्यारोप से बस सके तो आप तथ्यों के साथ ही जाएगा ना तो तथ्य मैंने आप लोग को बताया कि जब चीजे संस्थ तो सोच के देखिएगा मामले में आप न्यूटर रहिएगा इसा मामले मैं हलाकी पॉलिटिक्स संदर में मत समझेगा मेरी बात हो बस एक जामपल में दे रहा हूं नहीं तो कॉमेंट में लोग बचकाने भरकतों की तरह आप उसे शुरू कर दिजिए कॉमेंट में कि आप किसी पार्टी विसेस को को कि दर्द होता है ना जो जो समर्थक होते हो आलचना नहीं सुनना चाहते हैं पर हमारे कमूविस हमारे देश में ऐसा ही और ऐसा नहीं कि भाजपा दूद का दुला हुआ मैं भी बार-बार बात में बोलता हूं सभी पार्टी आपने राज्य के अस्थापित करते हैं बस बेस में क्या रखना आप लोगों ध्यान सत्ता का अभियास का कॉंसेप्ट जिसके पास यह पावर एक्जुक्विट होगा वही सासन पर सासन करेगा पस इसी कॉंसेप्ट को समझते भी आगे बढ़ेगा अभी यह वी एक टॉपिक इंपोर्टेंट कि 21 विधी आयोग था और 22 विधी आयोग दोनों ने अपने क्या किया है कि पब्लिक नोटिस जारी किया है कि समान नागरी सहीता क्या होने चाहिए राय मांगने के लिए बात एक की गई है ठिक है न कि और आप भी और हम भी इस पर पासिपेट कर सकते है तीस दिन का समय दि सकते हैं या तो फिर उनके एड्रेस पर क्लियर है तो देखिए वर्टमान में सरकारे क्या करें साम जो विधी आयोग थी किस्वी विधी आयोग तो चलिए सबसे पहले कोश्चन यह बताईगा किस्वी विधी आयोग का धेक्ष कॉन थे ठीक है ना वन सकेंड तो समझने का परियास यही किजिएगा आप लो कि 21 विधी आयोग की रिपोर्ट ने समय समय पर नोटिस जारी की थी कि हमको पब्लिक नोट चाहिए जैसे पहले जारी किया गया 19 मार्च को 2016 में फिर 27 मार्च को 10 अप्रेल को फिर 2018 में 10 अप्रेल को जारी किया गया था पब्लिक नोटिस कर सकते प्लिक नोटिस जारी किया गया है और प्रामर्स जारी किया गया और राय मांगी गई है कि आप लो समान नागरी सहिता के संदर में अपने राय देता कि उस पर जो भी आगे करवाई हो कारे किया जा सके ठीक है ना तो आपनों इसे अफडेट रखिएगा थोड़ा सा की नोट्स इसमें बना ले जएगा 21 और 22 विदियायोग ने क्या किया अपने संदर में बाते कि कम नोटे जारे किया कही न कहीं आपको यह काम देगा ही देगा ठीक है ना तो इसे ज़रूर एक बार नोटिफाई कर देए चलिए आगे हम लोग बात करते हैं वर्स इस वर्स भारत छोड़ जाने वले अमीरों की संख्या कम होगी यह पीटी फैट के तौरप पूछा जा सकत क्या है यह मामला समझने का पर्यास किजिए वर्स 2023 में भारत विदेश जाकर बशने और निवेश करने वाले हाई नेट वर्थ इंडुविज्वल यानि धनी लोगों का संख्या में कमी होगी हैनल प्राइबेट वेल्थ माइग्रेशन रिपोर्ट 2023 के ने कहा है कि इस वर् कि एक हजार कम है क्योंकि आप लोग को पता है 2019-2020 में क्या था करोना का काल था इस्तितिया क्या हुए 2022 में लोग नए तरीके से आपको चीजों को यहां डेली करते रहता ही लोग चलिए फ़ड़ासा डिस्टर्बंस है इसके लिए अब ध्यान रखिएगा निवेश के दस लाख डॉलर करेब 8.2 क्रोड या इससे अधिक संपत्ति रखने वाले को हाई नेट वर्थ माना जाता है निवेश ध्यान रखिएगा जो आपको H&WI से बोला जाता है ठीक है तो यह आपको केटेगरी याद रखना कितने 10 लाख डॉलर या इससे अधिक संपत्ति वाल अध्यान रखिएगा यह रैंकिंग आपको याद रखने इस ऑफ डूइंग बिजनस रैंकिंग वैस्विक रैंकिंग जो भारत की 2327 वर्थ के लिए है तो ध्यान रखिएगा इन सब चीजों को कवर करना है ठीक है उसके बाद भारत में 3 लाख से अधि है हाई विडेट व 1078 सेंटी मिलिनियर है था जिसके पास 10 करोड डॉलर या 820 करोड रूपय अधिक की संपति वहीं 123 अरब बिलियन एक बिलियन डॉलर वाले या 8200 करोड अधिक वाले संपति वाले लोग है तो इसे सूची बना लिजेगा हाई मेडियम लो वाले ठीक ना कुन-कुन है कितनी स संख्या कितनी है इसका मात रख क्या है कितना कोड़ प्या होता है इस तरीके से ठीक है ना चलिए आगे हम लोग बात करेंगे अपसिद्धा देश को ने जहां यह लोग जाते हैं सबसे ज्यादा अस्टेरिया जाने की स्वंभावना रहती है पहला स्थान पूसकर यूए संयुत अरव अमिराद जाता है उसके बाद सिंगापूर जाता है उसके चौथ है स्थान पर अमरीका है जहां पर हाई नेटवर्ट वाले लोग जाना पसंद करते हैं वहां पर अपना कारोबाय स्टार्ट करना चाहते हैं किलियर हो गया पीटी फैट के तौर पर याद तौर इसको कारकाल समाप्त हो रहा है तो इस पर कई बढ़ता स impressive पर धिखराय से लेके 21 वर्स के साथ जो पैत्रिक शंपती उनके अधिकार में सामिल किया गया है तो ऐसे मामले पर यह बिडिया आपको committee की उसके बाद याद रखेगा समलाप तो question में बताईएगा इस committee का नाम क्या है जो उत्राखण में UCC के लिए गठित की गई थी उस committee का नाम आप लोग बताईएगा पहले भी चर्चा की गई है आप लोग को चर्चा की जाती है तो ध्यान रखेगा list जो भेजा जा लिस्ट को अच्छे से आप लोग वैसे ही write down करिएगा daily मैं हर चीज को मैं बार बार बोलता हूँ फिर भी कुछ लोग इसको सुनते नहीं है बाद में बोलते हैं sir मेरा result नहीं हो रहा है या मेरा confusion अभी भी बना हुआ reason उसके पीछे यही है कुछ कुछ चीज़े आप लोगो trick बताए जाती जो काम को असान बनाया जा सका है smart work किया जा सका हूँ आप लोग फोलो ही नहीं करते हैं एक दिन रेंडमनी मैं मैंने मांग दिया तो किसी का PDF नहीं आया कल रुबी जी ने द्वारा भेजा गया था आपको लिस्ट अब परियास उनके द्वारा किया गया है पर जो चीज़े बताए जाते जिस तरीके से बचाए जाते वो काम कीजे ना ज्यादा benefit होगा रुबी जी और अनलोग भी देखिए आप मेहनत कर रही है फुरा सा मेहनत को modify कीजे जिस तरीके से बताए मैंने बोला date डालिए date के बाद topic डालिए उसके sub topic डालिए उसके फिर next day का date डालिए main topic sub topic डालिए आपने क्या किया है रुबी जी लिस्ट ही बना दिया है किस दिन कौन सा question topic क्रिया है ये कहां आपने लिखा है और ध्यान रखी गई लास्ट टावर में आपको बहुत काम देगा कि लियर है ना आपको मैं अभी आप चैनल गुरूप पर टेलिग्राम गुरूप पर डेली भेद दे रहा हूं कम से कम उसको भी देखकर आप लोग कर लिजेगा इतनी तो महर्बानी हम पर कर लिजे चलिए आगे हमनों बात करते हैं तिस दून को कानून का मसोदाद देना है और विसे से कमिती इसमें कुल कितने एकावन बैठके की गई अंतिन समवाद जन समवाद किया गया है और रंजना देशाई ने कहा कि जो सेना नवीर्थ जस्टिस इस समीटी के जो अध्यक्ष है उनके द्वराब बोला गिए ऐसा कानून होगा जो समाजिक ताने बाने को मजबूत करेगा साथे साथ क्या होगा कि लैंगिक समानता को बढ़ावा देने की बात होगी आर्थिक समाजिक धार्मिक असमानता लड़ने का मदद करेगा ये सब मामलों पर यह प्रस्ञ इन सही करेगा उसके बाद ध्यान रखेगा यह हर धर्म को पसंद आएगा महिलाओं बच्चों दिव्यांगों के हितों का रक्षा की प्रात्मिक्ता दी गई है विवाह तलाक उत्त्रादिकार सलक्षन करता हिरासत विरासत से समनित मुद्दो परियाद शहिता बेहता सिफारिस करने की बात कर रही है धार्मिक रायनितिक और समाजिक नेताओं को पसंद किया जाएगा इसकी बात इनके द्वारा की जा रही है और भी है डाक्टर सुलेखा जो सदस्ने इस समिती के उनके द्वारा बोला गया कि प्राचिन संसकारों को और प्रमप्राओं का खेर रखा गया ह आने वाली PD के समख्ष जो भी नए प्रस्ट में होंगे प्रकार के सम्मंदों कानुन चुनोतियों को लड़ने का रास्ता दिखाएगा लड़कियों के लिए तैय साधी के स्विकार उन्न सिमा तैय करेगे समलेंगी को और Live in Relationship के समपतियों का दिकार जैसे मुद्दे भी इस UCC में सामिल किया जाएंगे अब इतनी बड़े ओरा को क्रियेट कर दिया गया है बहुत से मुद्दे को समझाया गया है यह तब समझ में आएगा जब इससे समंदित मौसोदे सामने आएंगे तो मौसोदे शामने आएंगे जो कमीटी रिपोर्ट करेगे इस पॉब्लिक ड लागू हो जाते है तो याद रखेगा यह मील का पत्थर सावित होगा अनराज्यों में UCC लागू करने के लिए अगर जो बाते इनके द्वारा की जा रहे है मानली सभी धर्मों के लिए क्या होगा पसिंदा और समाजिक नेताओं के धार्मी समाजी राजिति नेताओं के पसंद किया जाएगा जो बाते इनके द्वारा की जा रही है या तो ताने बाने जो समाजी ताने बाने जो disturbance की बात की जा रही थी UCC के लागू होने पर अगर यह सब नहीं भी गड़ता है तो यार रखेगा यह कानून मिल का पत्थर सावित होने वाला है अब हमें भी बहुत ज़री इच्छा रहेगी इस डाप को जल से जल देखने का ताकि उस पर नियू जनलेसिस किया जा सके और एक नया कॉंसेप्ट आप लोगों को दिया जा सके तो उसका वेटिंग मैं भी करूँगा और उमीद करता हूँ जो बाते की जा रहे हैं उसके समतुल चीजे हुआ हो उस रिपोर्ट में और सभी संबत्यों की देश में UCC कानून जनसंख्या नियंत्रन जैसे ऐसे मुद्दे है जो आपको जल से जल उस पर निर्ने लेने का कारे होना चाहिए नहीं तो समारा समाजिक ताना बाना बिगड़ रहा है समाजिक ताना बाना बिगड़ रहा है नहीं तो क्या होगा आने वाले समय में नासूर यही जो अरतमान में जो समस्या हल होने वाला घाव है न तो आने वाले कुछ समय के बाद यह क्या हो जाएगा आने वाले कुछ समय के बाद यह नासूर बन जाएगा जिसका समस्या समधा तत्काल उससे धुनना जरूरी हो जाएगा नहीं तो विकट रूप से हमें इसका परिणाम भुगतने के लिए तयार होना पड़ेगा यह सब चीजे थ्यां रखिएगा अब है कि यूपेस्टी के जियेस पेपर 2 में यह आएगा राज के निती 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 पुराने ढाड़े पर लिखना सुरू कर दीजेगा ग्राप बनाईएगा इसे बॉक्स बनाईएगा सरकार योजना सरकारी योजना का नाम लिखेगा उसका उद्देश क्या इसे लिखिएगा मान लिजे आईसमान भारत लाया है तो लिए जन जातिये लोग पढ़ान मनती आवास योजना की बात की ग्रामीन उसके बारे में यहां लिख दिजे उसको क्या जन जातिय वर कुछ से क्या लाब मिला ऐसे जितने यहां पर आपको देख रहे हैं सरकारी योजनाओं का नाम य इस लिस्ट का PDF आप लोगो शेयर करना है Communication Group में युक्ति आईएस के Communication Group में युक्ति आईएस के Communication Group में आप आप पर जो है बना हुआ सभी लोग एड होंग उस पर जो भी आप डाउनलोड करता है उस सभी के लिए जितने लोग सुन रहे हैं जो Paid Group लिए हुए भी हैं जो नहीं लिए हुए हैं सभी लोग वहां भेजेंगे जो मुझे Follow करते हैं ताकि मैं देखूं कि आप लोग कैसे काम कर रहे हैं जितना बोला जारा अतना कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं यहां से प्रस्ण आपको पूछा जाता यूपेसियस टेट पिसियस में किलियर है तो इन सब डाटों को क्या करना है आपको नोटिफाइ करना नोट बना लेना है चाड़ी आगे हम बात करेंगे इसी में नीची आ जाते हैं अब ध्यारखन में कि गढ़वाग में टिका करन के नाम पर मनत्रांतरण का परियाश 14 हिरासत में आयब धर्म मनत्रांतरण से समंदित मैंने पहले भी नियू जन्लेसिस किया हूँ आपको पीडिएफ अब लेवल है बीडियो अब लेवल है किलियर है कैसे धन्मंत्रांदन समंदि नियम कानून है कैसे विधी से समंदित अधिकार प्राप्त होते बैक्ति को कानून को कानून के अजेंसियों को सभी पचर्चा की जा चुकी कितना जायज होता है कितना नजायज होता है धन्मंत्रांदन यह सब मामले ध्यान रखिएगा धन्मंत किर्टी या किसी के कमजोर करना है न उसके धर्म पर आगात करो धर्म करो धार्मिक आचरन को प्रभावित करो तो वो सभ्यता स्वता नश्ठ हो जाती है अब इसका एक जामपल आप कहां से समझ सकते इसको समझने का परियास किजेगा अब ही मैं बताता हूं आप लोग को इस समय देगा परियास किजेगा है कि वन सकेंड मुझे समय दीजेगा है कि आज अक्टिली करेंट फिर्स क्लास नहीं हो सकी कुछ इसु हो गया सर के पास नेट खा रिकॉड़ेट क्लासेज आप लोग को अप्लोड हो जारेगी कुछ शीचलने में उसको देख लीजेगा आप विगनर के लिए क्लासेज के लिए विगनर है अब देखिए मैंने कुछ दिन पहले ही आप लोग इस पर नियू जनलेसिस किया था कि मंदिर का सभ्यता दिया था नम विदेश नित्यी में आरहा है लागू करने का पर्यास किया जा रहा है जिसका अर्थ क्या आप लोग को लगाना सनातन परविर्थी से लगाना है आचरन से लगाना बहवार से लगाना मैंने असपश्ट किया था तो याद कीजिए भारत में जब इस इसाइप मिस्नरी आई उससे पहले अरब के लोग आए उन्होंने भारतिय सनातन परविर्थी को या अचरन को प्रभावित करने के लिए क्या किया था आफ को यह उधारन आपके सामने है आपको यह क्या होता है कि अगर ऐसा करते है न तो इस समुधाय के लोगों से परवस्णीं खड़ा ओने लगता है यही होता है कि एन के प्राक्रेन क्या करना जो प्राचिन सभ्यताये आच्रण प्रदती है उसको डेमेज करना लोगों को हतोसाईथ करना जो लोग डर गए अरब लोगों से या किसी लाव में क्या हुए या तो वो मुस्लिम बन गए या तो भारत में इसाई बन गए यही न है यह क्योंकि यह हमारा मूल तो था नहीं हमारे ओर जिन से उत्पन तो नहीं हुआ यह बाहर वाले कॉंसेप्ट से आये थे हलाकि उनकी पीडियां यहाँ पर है माना जा सकता है पर इनके मू कि सीधे आच्रन को प्रवाइद करता है और लोक स्वास्त को प्रवाइद करता है सीधे युक्ति युक्ति परतिवन्द जो कॉंसेप्ट है राजी के उसको टच करता है तो राज क्या लगाएगी युक्ति परतिवन्द लगाएगी क्लियर हो गया क्यों मैं यह बात बताया संदर्व को समझने का परयास किजएगा हमारा बेशिक स्टरक्चर कमज़ोर करने लगता है धनांत्रन अब मांग लिजे धनांत्रन का अर्टिया समझेगा जो मूल धर्म है यहां का उसको प्रभावित करके अंधर्म विशेश आच्रवनों में ले जाना धनांत्रन इमंत्रा आपसी कहलाएगा या तो इसाई से कोई हिंदू वाला तो धन्नांत्र नहीं वह आपसी कहलाएगा क्योंकि यह मूल तो हमारे यहां नहीं थे न हमारी संस्क्रिति आज से मान लिजे कोई मुस्लिम इसाई यहां पर थे नहीं थे पाकिस्तान खुद को मुस्लिम राष्ट बोलता है क्या वहां खुद था सोच के देखिएगा नहीं था तो फिर समझने का पर्यास किजिएगा जब मूल रूप से कौन था मूल रूप से यह सनातन परविर्ति आचन वैवार में इसे ध्रमांत्रन हो गा अलग जाएंगे तो मंत्रांत्रन कहलं आएगा पर जब लोगों obtained से मुस्लिम या इसाहिए लोगों से आने किसी पंस्य अगर और आपसी आतmind मुन आपको क्या हुत भर वापसी धूरां यहां बोला जाता है इसको समझframe का प्रयास किएगा अब यह किसी विशेश को बुरा लग जाएगा अब देखे क्या लोगों की नियत इतनी गिर चुकी है नियत कि अपनी थाली में कितनी छेद वो नजर नहीं आ रहा है ठीक ना पर दूसरी थाली छेद यह जरू नजर आ रहा है हजारों ऐसे इसाई धर्म में कुरूतियां हैं जिसको अभी तक लोग ने सेट किये हैं अज उसको सुधाने का पर्यास ने कि मुस्लिम वर्ग में बहुत से कुरूतियां जो इसको एड़ॉप्ट तक नहीं करते ठीक करने के लिए या मेरे या कुरूति है भी फिर विए लोग क्या करते हैं कि दूसरे जो दूसरे के थाले उसको थोड़ा सा है बोलते हैं कि आप में हजार दोस है जबकि जितना स्वावल जितना मार्मिक रूप से परिवर्टन करने के लिए सनातन परविट्टी सहज रहता है उतना कोई भी विश्च की संस्था धार्मिक संस्थाएं काम नहीं करती है इसका सिंपल सा उज्यांपल देत है क्योंकि एक पृत्थिवी एक समाज एक उद्धिस आपका जब तक रहेगा तभी तक आप जिन्दा आपको मरने के बाद या आपकी क्या स्थिति होती कोई नहीं जानता है ठीक ना लोकी पर लोकी कि स्थितियां कोई आपको बहतर हुर मिलेगा की नहीं मिलेगा हिंदू से अपने वाटारन को संतुष्ट करके रखिए आप ऐसा कोई बहवार मत आचरम बहवार में लाइए कि जिससे दूसरे ब्यक्ति के दैनिक जीवन समाजिक जीवन या बहवारिक जीवन में कोई परभाव आए अगर ये कर लेते नहीं यहीं स्वर्ग है यहीं नरख इस कॉ इस तीका करन अभियान हैपिटाइटिस बी के जी बचाव के लिए तीका करन जागुता अभियान लाइए लिए लोग से क्या हुए एक जमा होगे लोग भारत में होते हैं इंडिया में तो खासका जारकन बिहार यूपी ऐसे च्छेतरे अगर कोई बजा दे तो वहां हजा लोग भिड़ जमा हो जाएं ये लोग आए उसके बाद क्या कि वूट सभी लोगों ने इसाई को अपनाने के सभी दुख दूर हो जाने की बात कही ही इसाई धर्म अपनाने से प्रीद करने लगे और कहने लगे इसाई धर्म में नहीं आओगे तो परिवार को लाखों पहले अपने देश में इसाई का उन्नत्य का पर्यास करो ज्यादा विश्ठ होगा आपको मैं आज दुनिया का सबसे बड़ा सच बताता हूं अगर आपने इसो समझने का पर्यास किजिएगा तो पूरे धर्म पंथ जो है ना कॉंसेप्ट आफ समझ जाईएगा देखिए ये परकार का कोई मूल विचार है ठिक ना मूल विचार है बी सी डी इसको समझिएगा मूल विचार जो बहुत से बातों पर टिकी हुई है एक दो तीन चार पाँच पॉइंट मान लेजिए बहुत से बात यह बोलता है कि आचन करो बहवार करो इसी से आपको मौक शिया बहुत से यह देगा मान के चलिए तो इसमें बहुत समय तक क्या होता है इसी पर लोग चलते हैं तो क्या होता है इसमें कुछ positive और negative बाते सामने आती है तो negative बातों को अलग से प्रस्तुत करने के लिए बीवर का जन्म होता है, जैसे हिंदू में आप देख सकते हैं, हमारे लोग ही, हमारे समाज के लोग क्या कहते हैं कि हिंदू धर में सुधार करने के लिए बहुत से आपको राजा राम मोहर लायल, केसो चंदर सेन, बहुत से एसे ज्यामपल मिल जाएंगा, दयानन सरस्वती, वेकानन सरस्वती, राम किस परमान से ऐसे हजारों आपको मिल जाएंगे, जो वर्तमान धर में कुछ सुधार करने क तो जब यह पर चलता है ना तो इनके पास क्या होता तत्थ है कि इस वर्तमान में कुछ कुछ कुरूतियां है उसको सुधार करना है तो वतमान में कुछ कुरूतियां उसमें सुधार करना है तो ये क्या करता है ये अलग परकार का थैसिस देरता है अलग परकार की विचार धारा देरता है ऐसे ही धर्मों के साथ होता है मान लिजे यहां का कोई छित रहे यहां पर कुछ मूल धर्म पहले से रहा होगा मान के चलिए कुछ भी हो सकता है अब नए विचार आए हैं किसी ब्यक्ति विचार दिया है तो यह क्या करेगा इसके दी मेरिट्स को निकालेगा नहीं दी मेरिट्स को निकालेगा और वो अपने विचार के लिए पुक्ता रास्ता उसी को चुनेगा तो अलग-अलग विचार आपको देखने को मिल जाएंगे पर जितने भी वर्ड में धर्म हैं पंत हैं आप हैं न सभी का गहन अध्यन मुल आपका विवाह है विवाह करना मुल एक तत है विवाह के मुल तत सभी में पाया जाएंगे किसी भी धर्म का हो पंध का हो किसी भी आचरन का हो सभी में विवाह पाया जाएगा पर उसकी पदतियां अलग-अलग होगी इसका मतलब यह नहीं हो जाता है कि आप धर्म की मौलिकता लिये हुए ठीक बात अब समझेगा अब इसी तरह सभी में मरन मरत्यू के बाद मिर्थी एक सत्त है मिर्त्यू का यह concept होगा जीवन मिर्त्यू का तो मिर्त्यू के अंतिन संस्कार की पदतियां अलग-अलग होगी, इसका मतलब इसका नमीन विचार तो आपका है नहीं ना. तब इसमें क्या ढूंडा जाएगा, कि किसी को जलाया जारा है, किसी को क्या करे जारा है, आपको छोड़ा जारा है खुले अस्मान में? तो समझने का परियासिया किजेगा मूल परविर्टी में नए संसोधन के साथ जो आता हूँ आया हूँ आचरन ही नया परविर्टी लेकर आता है जो नए नए धर्मों में आएगा देखने को मतलद नए नए पंथों में देखने को मिलेगा उसका मूल उद्दे सही होगा जो मूल परविर्टी का होगा उसमें कुछ नेगेटिव जो बाते की गई उसमें सुनसोधन करके हमें नए तरीके से पर्डूस करें जैसे बहुत से विचारधार आपको देखने को मिलेगी जैसे कभीर पंथी कभीर पंथी इन्होंने क्या किया आप लोग सभी को पता है न समाजिक ताना बाना में जो नेगेटिव बाते से सको सुधार करने का पर्यास किये उसी तरह आपको नयन नार आयनार वैश्णो धर्म लंबी सियो धर्म लंबी या इसी तरह बहुत से मुस्लिम समूधाय में यही सब किया है ना कि मूल में कुछ नेगेटी बात थी उसको सुधार करने के लिए नए नए कॉंसेप्ट लेकर आया इसका मूल परिवर्तन में केवल यही ता सुधार हमको करना है यही चीज़ अगर समझ जाएगा तो आप इस मंत्रांत्रन के पूरे कॉंसेप्ट को समझ जाएगा किलियर हो गया को डॉट हो तो मैसेज छोड़िएगा ठीक है ना डॉप किजिएगा मैसे इंसान बनिये बाकी कहानिया बाद में होती है ठीक ना इंसान बन जाएगा न तो यह जरूरी नहीं है जन्म के वक्त आपके जन्म दिवस पर कितने लोग बढ़ाय देने हैं यह माइने नहीं रखता है माइने यह रखता है आपके मिर्ति होने के बाद आपके पीछे कितने लोग बिन बुलाय आए हुए हैं यह सबसे बड़ा सत्य है अगर यहां दस लोग भी आप इखटा कर लिए कि बिना बुलाय है यह आपके दरवाजे पर आ जाए क्योंकि के मिर्टी हो जाएगी तो कोई आपको बुलाएगा नहीं ना पर जैसे उसको समाचार मिलेगा कि फन्ना आदमी की मिर्टी हो गई है तो उसको बिन बुलाए उसके दरवाजें पर पहुंच जाए अगर ये आप कर लेते दस लोग के साथ, बीस लोगों, पचास, हजार लोगों के साथ, तो समझेगा आप जीवन के सारे सत्य को समझ लिए, नहीं तो आपके मिर्ट्यू के समय चार कंधे भी मिलना मुश्किल हो जाएगा, जैसे तरह आचरन समाज का चल रहा है, अभी हर्धमान में, चार कंधे भी मिलना मुश्किल हो जाएगा, लोग एक दूसरे का विरोधी हो रहा है, बात-बात को लेकर आरूप अर्थ्यारूप लगाते, बिना किसी गहन अध्यन किये हुए, आज कल तो छोटे-छोटे लपाटे लोग है न, सोशल मीडिया पाके ज्यान देते हैं, जिनको है अभी त समाज में कुरूतियान, समाज में बेहतर करने का जो, बेहतर बनाने का जो मनसा उता वो कहीं कहीं धोमिल होता है, लोग कंत्र के जो खंबे कमजूर होते हैं, माईने कमजूर होते हैं, इसको समढ़ने का परियास कीबी, एक case study आपके सामने है, पहले गला काट तीन बेटिय कुमारा पत्नी की हत्या कि फिर फंदे में लटागा यह बिहार का खगड़िया जी लेगा है अब दिल दहला देगा ऐसा मामला किसी के आसपास हो जाएगा तो यहां पर मामला समझने का प्रयास कीजेगा यह मामला क्या था खोन खराबे के उतारूपती दस वर्षी आदित तिक्मार पेड़ पर बावु साब बहुत से चीजों को लेकर आ गहे हैं से कहानिया आपको सुनने को मिलेगा आप स्री रंजिस की बात होगी पर यहां समझने का यह परयास कीजिएगा कि मानों किस हद तक गिल चुका है मानुए बहवार किस हद तक गिल चुका है कि इस प्रकार के कठोर कदम उठाने से पहले एक सकेंड का इनी सोचता है कि इससे कितने रिष्टे तार तार होंगे आपको हाली में ठीर में कटे वे लड़की का मिला होगा रिष्टा इननी पुरा शरीर मिला है किसी को जी चोराहे पर चाकुंसे घुब-खुब के मार दिया जा रहा है कहीं आप देखते होंगे कि स्सीर कुचल-कुचल का मार दिया जा रहा है त यह समझने का मानुए इश्का कितना कमजोर होता जा रहा है तो आपसे यह प्रस्टे स्टडी में तौर पर पेपर फोर में पूछा जा सकता है बदलते मानविय बहवार ने रिस्तो को कमजोर कर गया है जहां पर इस परकार के हत्याओं को बल मिला है तो आपको थ्वासा इसके संदर्वे केस स्टडी करनी चाहिए देखनी चाहिए अब नेश्ट बात करेंगे हम लोग 45 मिनट हो चुका है देखिए मुख खोरी के जाल में फस्ते मत दाता मैंने फिवरीज के बारे में या मुख की जो मुख के चुनावी घोषना है मैंने इस पर पहले भी नवी जनलासिस किया हूँ यह तीन चार दफा हुआ पीडियेट में भी आपने को मिला हुआ है कुल मिला का कहानी यही है कि मैं भी समर्ता किसका हूँ कि मुख में लोग मिलनी चाहिए यह राज का करतब भी होता है होना भी चाहिए पर यह कब होना चाहिए जब आपकी कुल जनसंख्या का कम से कम 25% है ना डारेक्ट टेक्स देते हो इन डारेक्ट टेक्स तो सभी लोग देते है पर डारेक्स टेक्स देते है है कि आपमें दाईत तो समझ में है कि हमें समाज के परती दाईत क्या है परसासन के परती दाईत क्या सरकार के परती दाईत क्या है समझ गे इसलिए उन राज्यों में इस परकार की फ्रीविज वाली या कॉंसेप्ट है जा मुख्व की चीजे दी जाने चाहिए और जो हमारे देश में जो लोग इसे लागू करते और जिन देशों का उधारन देते हैं न वहाँ पर यही कॉंसेप्ट है ठिक ना बस यह अधार नहीं बना के अपने राज्यों में लागू करना चाहिए, कि अन देशों में तो यह दिया ही जाता है, राज्य का कर्तब होना चाहिए, पर उसके दूसरे पच को क्यों नहीं बताते हैं, उस राज्यों में सभी करदाता है, अपने 25% से अधी करदाता है, डारेक टेस्ट देने का अर्थ य यही होता रहता है बहुत से राज्यों में दिया गया एक्जामपल हजारों आपको ऐसे मिल जाएंगे špi तरीके से धिये जारहे यहीं हो पंजाब हो तमिलाड़ू करनाटक हो यह तो ऐसा नहीं कि आझ ही दिया जारा पहले दिया जा अलग-अलग तरीके से दिया था अलग नाम से दिया जाता था अब तो चुनावी घोषना का मूल मंतर यही होगी और ऐसा नहीं कि केवल विपक्षी पार् childhood के कुछ पार्टियों दिया जारा भाजपा के द्वारा भी दिया जा रहा है पर ध्यान अखिएगा इसका एक्जामपल आप यहां से समझेगा जिसमें पंजाब में अत्रिक्त बोज बढ़ा है उसका समाधान कैसे होगा उनके पास अभी नहीं हिमाचल परदेश में भी फिरी की बाते की गए अभी सरकारी क्र पर नगर निगम के लिए क्या है बसे फिरी है बहुत से चीज़े पंजाब राज परिवन की बापत हो रही है जहां पर 170 क्रूण रुप्या क्या है आपको कर्ज है सरकार कर्ज कैसे पूर्टी कि इसका कोई जवाब दे ही नहीं पर पंजाब में महिलाओं के लिए मुप्त कि आता देना पंजाब सरकार अपना कर्टब समझती है हिमाचल परदिस में भी यह इस्तिती है अनराज्यों की यह इस्तिती है तो यहां पर समझने का याद है समझेगा तुम मुझे खुन्डो मैं तुम्हें आजादी दूँगा वाला कॉंसर्प्ट यहां नहीं समझने क जहां पर नारे में बलिदान था खुद को को होम कर लेने का भाव होता है जबकि मुख्त के वादे में हासिल करने का भाव होता है तेखें न कि हमें कुछ प्राप्त होगा इसमें दोनों हासिल करते है रालितिक दल भी और वोटर भी लेकिन सर्मा करता क्या होता है अंतता दोनों का नुक्सान होता है तो उसके लिए क्या करना ऐसे में उसके मुकाबले को दुस्ते राज्य क्यों पीछे रहें या सभी राज्य अब तावर तो रहा रहें तो आने वाला पांच साल छो साल के बाद वित्तिय राजकोसी घाटा कितना बढ़ेगा उसका कोई आखलन अ इससे राज्य की एकता खंता धूमिल होती है अब माली राज्यों में इस प्रकार के अत्रिक बोज बढ़ेंगे सभी राज्यों में कुछ में कम कुछ में अधिक तो सीधा सीधी केंद्र पर दबाव आएगा केंद्र पर दबाव आएगा तो केंद्र वीत के अवंटन के ल निजी कमपनिया का दवाव बढ़ता है इस संदर में इस अंसर के इस प्लाटफॉर्म पर तरकी केंद्र दवाव में है तो हम उसे पैसा इंवेस्ट करते हैं और यह निकेंद प्राक्रेंड बार्गिलिंग कराया जाएगा हमको इंवेस्ट के लिए मौका दो हम करेंगे तु समझ गे क्यों मैं इस बात बो रहा हूं आने वाले समय में नासुर होगा अभी तो राजनितिक रोटियां से की जा रहे है सभी दलों के द्वारा आने वाले समय में समझ में आएगा कि हम कर्ज कैसे देंगे कर्ज नहीं दे पाईएगा तो केंद्र में जो भी सरकार होगी उस पर तिक दवाव आएगा और वित परबंधन में वो क्या करेगा नीजी हंतों से पैसा लेना चाहेगा नीजी संगर्शनों से लेना चाहेगा और उसके एवज में वो क्या करेगा बोलेगा कि हमको यहां पर इस छेत्र में चाहिए इतना जमीन हमको क्या लगाना है कि हम तक्निक अपनाएगा बहुत से बाते हो जाती है लंबी तक घिशी जाएगी ऐसी बात हो ध्यान रखिएगा हम फिर कल मिलते हैं नए निग अनलाइसिस के साथ तब तक के लिए धन्यवाद फिर हम लोग कल आप लोगा टेस्ट है बीपेसी का टेस्ट है कोस्टन आपको 9 एम में मिल जाएगा 11.30 से लेकर 12.30 तक आप जमा कर दिएगा कोपी अज संडे को इसका टेस्ट कोस्टन जो हुआ वीपेसी का चार कोस्टन हो जाएगा इस मद इस विक में तो आपको संडे को आठ पी एम में इसका इनलाइसिस करा दिया जाएगा एंसर आपको 9 तारीक को पेपर मिलेगा एम में दैनि जारन नीज पेपर एंलेसिस टेस्ट हो रहा है न उसका और वीपेसी का कोस्टन आपको उस दिल मिलेगा उस तारीक को स्ट्यूल है न तेस थड़ का तो आपको इसके बाद 2 बज़े पेपर मिलेगा वह कि पहले आप इसको लिए उसके बाद इसको लिखके जमा करना में भेज दूँगा और इसके बाद राइटिंग का इनलेसिस में करा दो कोपी आज सभी के कुछ के रह गए तिन चार लोगों के रह गए आज मैं सेयर कर दूँगा आप सारे लोग कोपी देख लिजिए ठीक है न और जो कॉमें किये जारे कोपी में उसको गहन अध्यन कीजिए इसको समझने का पर्यास कीजिए कोई दिक्कत हो डायेट कॉल करके बात करें चले धन्यवाद जयें